नमस्कार दोस्तों एक बार फिर दूसरे भाग पर जहां मैंने पहला भाग समाप्त किया था उसी से आगे महा निर्माणी घाठ से लेकर दशाश्मीर घाठ तक आपको नजारे दिखाऊंगा दोस्तों वीडियो में अन तक बने रहेगा और चैनल पर दोस्तों नया है तो चै पर दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो जैसा कि पहले भाग में मैंने दिखाया था आपको महा निर्वाडी घाठ और इस घाठ से आगे आपको लेके चलता हूं और घाठ के किनारे पैदली आपको मैं लेके चल ला हूं तशाश्मेद घाठ से मैंने पहला भाग असी गाठ के नजारे आपको दिखाऊंगा तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं दोस्तों निर्वाणी घाठ से जैसे हम आगे बढ़ते हैं हमको दिखाई देता है शिवाला घाठ जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं ये है शिवाला घाठ मैं आपको पास करके दिखाता ह यह आप देख पार हैं शीवाला घाट के सामने देखेंगे आप तो काफी मिट्टी है और गंगा का जल इसतर नीचे की तरफ जाने के बाद इस मिट्टी के अब सफाई की जारी है यह देख रहे हैं जैसा कि वीडियो में शीवाला घाट के पास जमा मिट्टी घाट के सीडियों के पास अब उनको पानी के पेशर के द्वारा साफ किया जा रहा है यह आप देखेंगे इस तरफ तो यह शिवाला घाट आपको में ज़र आएगा चलिए आगे वड़ते हैं आने घाटों की तरफ शिवाला घाट से आगे हम चलते हैं बुलेरिया घाट यह देख रहे हैं शिवाला घाट का दिश और ठिक बगल में इसके तो आप देखें गुलेरिया घाट इहर देखेंगे तो लोगों का इसमान कर रहे हैं जैसा कि अबुलियम देख पा रहे हैं जैसे लिए गुलेरिया घाट से आगे चलते हैं इस द्रिश आप देख रहे हैं गुलेरिया घाट काफी पुश्चुरत छोटा सा मंदिर नकाशी तार इस घाट पर आपको दिखाई देगा गुलेरिया घाट के बाद हम आ गए हैं ठिक बगल में हनमान घाट की तरफ और यहां देखेंगे तो आप नमामी कंग्रे की तरफ से यहां पर काफी खुशूरत प्रिंटिंग की गई है और साफ सपाई का यहां पर संदेश यह आप देख रहे हैं हनमान घाट जहां पर यह इमामी कंग्रे के तरफ से यह आप देखेंगे तो यहां पर संदेश दिया गया है यह देख रहे हैं यह हनमान घाट पीलिरंग की विल्डिंग और इसके बारे में आप देखेंगे तो मुलत यह स्थान रामेश्वर घाट की नाम से जाना जाता है लोग मनता के अंसार श्री राम ने काशी यात्रा के समय यहां पर शिवलिंग की प्रतिष्ठा की थी तूलसी दास द्वारा इस इस इस्थान पर हनुमान मंदर सापित के जाने के कारण इसका नाम हनुमान घाट पड़ा सत्रवी शती में यह वैश्रों का पवित्र इस्थान था मानेतावन साथ सोलवी शती में यह इस्थान महान दार्षनिक वल्लबहाचारे की साधना स्थली थी चलिए आगे बढ़ते हैं और यहां देखेंगे तो यह घाटों पर शौच ना करना मना है मतलब यह भी स्लोगन और उपर में देखेंगे आप तो सौक्ष रखने के लिए यह देख रहे हैं सभी नमामी गंगे की तरफ से आगे की तरफ ले चलते हैं आपको यह देख रहे हैं दोस्तों करनाटक घाट सामने आप देख पा रहा है करनाटक घाट कद्रिश आप देख रहे हैं सामने स्क्रीन में और इसी के ठीक बगल में आप देखेंगे तो राजा हरिश चंद्र घाट नजराएगा आपको जहां पर माराणसी में दो जगों पर शौदा सबसे पहले मनिकनिका घाट पर और फिर हरिश चंद्र घाट पर किया जाता है यह आप देख रहे हैं हरिश चंद्र घाट चलिए इस घाट से आगे बढ़ते हुए आपको अनिक घाट की तरफ ले चलते हैं जैसा कि मैंने वीडियो में आपको बताया कि मैं आपको असी घाट से लेकर तशाशमेद घाट तक पैदल ही द्रिश आपको दिखाऊंगा भाग है पहला भाग मैंने आपको दिखाया था यहां भी दिखेंगे तो गंगा आर्थी शाम को यहां पर की जाती है और यह भगवान श्यंकर सामने और इस तरफ भी आपको मंदिर सामने देखेंगे तो महराजाराज हरिश चंद्र मंदिर है यहां देखेंगे हरिश इमितिम संसकार लोगों द्वारा किया जाता है और इस तरफ देखें गाट पर इहां सीवधियों का निर्वान किया जा रहा है जो बाड के कारण तूड गया था उन सीवधियों को फिर से यहां पर बनाया जा रहा है चली दोस्तों इसी द्रिश्च के साथ आज़ी चलते हैं, आपको लेकर अने खाटों के तरह क्यायो दोस्तों हर्ष चंद्रघाट के बाद देखेंगे तो आपको पड़ेगा लाली खाट सामने है रहा है यह लाली घाट ठीक हड़ी चन्द घाट के ठीक बगल में चलिए आगे बढ़ते हैं देखेंगे तो यह आपको लाली घाट के बगल में आपका विद्या मठ है और यहां भी आप देखेंगे तो नमामी गंगे का स्लोगन साफ सफाई पर विशेश ध्यान दिया जा रहा है चलिए आगे बढ़ते हैं हर्मान जीत की प्रतिमा यह दोस्तों यह हम आगे हैं केदार खाट केदार घाट का द्रिश्य आप देख पा रहा है वीडियो में अब लिए अब देख रहा है केदार खाट परी श्रीक बोरी केदार इश्वर मंदिर है ऊपर में जैसा कि आप देख पा रहा है इस मंदिर में गौरी इदार इश्वर मंदिर आप आप देख पा रहा है आप देख पा रहा है यहां गोरी के दार इश्वर मंदिर के ठीक नीचे में एक कुंड है छोटा सा आप देख पा रहा है यह कुंड आप देख पा रहा है यह गोरी के दार इश्वर मंदिर के ठीक नीचे सीडियों के नीचे और सामने आप देखेंगे तो मागंगा देख आप देख रहा है के दार खाट से तंगा के उस पार का देखेंगे दोस्तों आगे जैसे से बढ़ेंगे यहां घाट पर नीचे की तरफ काफी ज्यादा गंगा का जल इस तरह जा चुका है और एक घाट से दूसरे घाट लोग पैदल ही जा सकते हैं जैसा कि मैं आपको तरशाश्मेद घाट तक लेके चल रहा हूं दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक और कमेंट जरू किजेगा और चैनल पर दोस्तों नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब जरू करें और दोस्तों आप मुझे सुपर थैंक्स द्वारा भी सपोर्ट कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं केदार घाट से हम आगे बढ़ते हैं तो हमको जो है चौकी घाट यह आप सामने देख रहे हैं यह है चौकी घाट काफी खुला परिसर सामने मंच है और इन सिडियों के ऊपर होते हुए हम आगे बढ़ते हैं जैसा कि आप वीडियो दे यह चौकी घाट का द्रिश्य आपने देखा, यहां देखेंगे तो विविन प्रकार के रंगोली और काशी के कबीर महत्सो दो हजार बाइस, उननेस नौमबर से बीस नौमबर, यहां पर आज़ित किया गया था, और यह आपका मांस रोवर, सीवेच, तंकी है, जो सामने आपने देखा, और यह लश्मी चंडी महायग्य, यहां पर भरत आश्रम, यह पीले रंकी आप देख रहे हैं, पार है, वह है भरत आश्रम, बगल में सीवेच तंकी, और इसके आगे आप देखेंगे, तो चैमेश्वर घाठ, चोटा सा घाठ है, चैमेश चैमेश्वर घाठ, चैमेश्वर घाठ, पर यह मंदिर भी बना हुआ है, जैसा कि आप वीडियों देख पा रहा है, आगे बढ़ेंगे, तो मान सरोवर घाठ, चैमेश्वर घाठ के आगे, आप आएंगे पैदल ही, तो देखेंगे, आपको पढ़े गई था, मान सरोवर घाठ, जैसा कि वीडियों में आप देख पा रहा है, सामने मान सरोवर घाठ का द्रिश्च है, यह आप देख रहा है, मान सरोवर घाठ, सामने का द्रिश्च घाठ के, मान सरोवर घाठ से जैसे, आप देखेंगे, बगल में आपको दिखाई देगा, नारद घाठ, यह खणाव बना हुआ है, चित्र के माधियम से देख पा रहे हैं, और यह आप देख रहा है, लाल लंग की, जो भवन है, वो है, नारद घाठ, चली आगे, पढ़ते हुए, आपको दूसरे घाठ को लेचलते हैं, नारद घाठ के बाद, आप देखेंगे, तो आपको राजा घाठ दिखाई देगा, इधर सामने आप देख पा रहे हैं, यह दिर्श्य आप देखना है, राजा घाठ का, यह नीचे से उपर का दिर्श्य में आपको दिखा रहा हूँ, राजा घाठ, और यह सामने राजा घाठ के सामने गंगा नदी, यह सामने आप देख रहा है, खुबसूरत सा यह भवन, जो दिक पतिया, घाठ के नाम से जना जाता है, यह खाठ आप देख रहा है, दिक पतिया घाठ, यह देख रहा है, दिक पतिया घाठ, आपको नीचे से यह खाठ देखा रहा हूँ, उपर की तरफ, दिक पतिया घाठ से आगे बढ़ते हुए, यह आप देखेंगे, चौसक्थी घाठ, चौसक्थी घाठ, यह आप देख रहे हैं, यहाँ भी बोड के माध्यम से लिखा हूँ है, चौसक्थी घाठ, शिव परिवार की चौसक्थ योगनियों में से, संबंदित होने के कारण इसका नाम चौसक्थी घाठ पड़ा, शिव कि निदेश पर चौसक्थ योगनियों देवोडास को अपतस्त करने हे तू, वाराणसी में आउत्रित हुई, अठारवी शतीव में, पूर्वी बंगाल के दिक्तपतियों के राज्या ने इस घाठ को पक्का कबरवाया, रंग भरी एकादर्शी पर इस घाठ पर इसनान करना, यो मंदिर में दर्शन मंगलकारी माना जाता है, यह देख रहा है आप, चौसक्थी घाठ, इस सभी चौस यह पूरा चौसक्थी घाठ के अंतरगत है, यहां देखेंगे तो नगर निगम के द्वारा, यहां पर चेंजिंग रूम बनाए गया है, तो देख रहा है दोस्तों, राणा महल घाठ, चौसक्थी घाठ के ठीक बगल में, यह आपने देखा, राणा महल घाठ, काफी भावे भी दिखाए देता है, यह घाठ, और इस घाठ से हम आगे बढ़ेंगे, तो हमको दरबंगा घाठ दिखाए देगा, जो आप वीडियो में देश आप देख पा रहा है, यह दरबंगा घाठ का है, यह दरबंगा घाठ के ऊपर आप देख पा रहा है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हुआ आपको और दिखाएं देश्यक इत्रीश आप देख रहे हैं दोस्तों दर्बंगा घाट का ब्रिज रमा पैलेस यहां पर पोतल भी है सभी द्रिश आप देख रहे हैं ब्रिज रमा पैलेस तर्बंगा घाट उपर से आपको दिखा रहा हुआ यह सामने देख रहे हैं आप ब्रिज रमा पैलेस से नदी की तरफ का द्रिश है काफी खुपसूरत रिश्य है जहां पर सफेद पुरा देखेंगे नावे खड़ी हैं पेंट की वही सभी देव दिपाली में पेंट की गई थी और यह द्रिश आप देख रहे हैं प्रिज रमा पैलेस यह देख रहे हैं प्रिश्य पुरा यह पुरा होटल में तब्दिल कर दिया गया है काशी दार और सुंदर पर काफी उंची भवन हैं यह सभी बलुवा पत्थ्रों से बनी हैं जाले दुश्य दिश्ट्रे के साथ आगे बढ़ते हैं और दशाश्मित की तरफे चलते हैं जापते हैं को तेक्रा मुनिक हार्ट और मुन्शी घाट से आगे बढ़ते हैं, यह मुन्शी घाट से हम आगे बढ़ते हुए, यह देखें, दोस्तों, यह अहली अबाई घाट, यहाँ पर, सामने आप देख पा रहा हैं, अहली अबाई घाट, पहली अबाई घाट के बाद, शितला घाट, और फिर उसके बाद, भगल में ही, आप देखेंगे तो दशाशमेद घाट हैं, यह आप यह देखेंगे तो यह शितला घाट, यहाँ पर शितला माता की पतिवाँ हैं, और मंदिर यहाँ पर है, यह आप देख रहा हैं, दशाश में यह आप देख पा रहा है दशाशमेद खाट का प्रेशिक अब वीडियो को यहीं पर विराम देता हूं और उम्मेद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों लाइक शेर, कमेंट जरूब कीजे ऐसे ही वीडियो आपको समय शमय पर मैं देता रहूंगा कि मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद अरहर महादेव चलिए दूस्तों इसे द्रिश के साथ वीडियो के यहीं पर विराम देता हूँ मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार हर हर महादेव